नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी आरएएस का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा जो है नौ सौ से ज्यादा पदों पर वैकेंसी जो है निकाली गई है, जिसमें अधीनस्थ सेवाएं के चार सौ इक्यासी पोस्ट हैं और राज्य सेवाएं के जो है चार सौ चौबीस पद हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, ग्रेजुएट क्वालिफाई हैं, तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोनों पदों की संख्या को आप जोड़ेंगे तो नौ सौ पाँच पदों पर वैकेंसी जो है निकाली गई है। आइए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए फ्रेंड्स आपको आ जाना है एसएसओ की पोर्टल पे, जहां से राजस्थान की सभी वैकेंसी को अलग अलग जो है फॉर्म भरे जाते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद से आपको जो है अगर एक आईडी बना हुआ है, पहले से आपने इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, तो आप उस एसएसओ आईडी और पासवर्ड से लॉगिन हो सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम जो है यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करते वक्त यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा गूगल या जन आधार, यहाँ सिटीजन पे टिक करके ही ये दो ऑप्शन आएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो है दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन को चुनाव करेंगे, लेकिन बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप जो है गूगल के थ्रू रजिस्ट्रेशन करिए। गूगल आप लॉगिन करके रखेंगे पोर्टल पे, जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है यहाँ पे परमिशन मांगेगा गूगल का और ऑटोमेटिक एसएसओ आईडी उठा लेगा और बोलेगा पासवर्ड बनाइए और आप रजिस्ट्रेशन इस प्रकार से कर सकते हैं। तो मेरे पास एक ऑलरेडी जो एसएसओ आईडी है, हम क्या करते हैं यहाँ पे जो है एसएसओ आईडी लिखते हैं, पासवर्ड लिखते हैं और कैप्चा कोड भर के क्या करते हैं लॉगिन करते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका जो है डैशबोर्ड खुलेगा। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे और लॉगिन करेंगे ना तो यहाँ पे आपको जो एक प्रोफाइल आएगा बनाने के लिए, तो प्रोफाइल आप अपना जो है अच्छे से बना लीजिएगा। और अगर आप पुराने कैंडिडेट्स हैं तो प्रोफाइल बनाने की आवश्यकता नहीं है, सीधे आपको यहाँ पे क्विक सर्च का एक बटन मिलेगा, यहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट सर्च करना है। रिक्रूटमेंट जैसे आप लिखेंगे ना, यहाँ पे देखिए रिक्रूटमेंट पोर्टल एक मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको रीडायरेक्ट कर देगा रिक्रूटमेंट वाले पेज पे। अब यहाँ पे देखिए आपको जो वैकेंसी चल रही है Rajasthan state and subordinate service commission competition examination, आप इस पे जो है क्लिक करके अप्लाई करेंगे। लेकिन इसे अप्लाई करने से पहले आपको जो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना मैंडेटरी है। तो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में ओटीआर कैसे करना है, जो ग्रुप डी की वैकेंसी आई थी, ग्रुप डी का भी मैंने सफाई कर्मचारी की वैकेंसी आई थी, उसका मैंने जो है फॉर्म भर के बताया था। तो ओटीआर कैसे करना है उसमें मैंने कंप्लीट जानकारी दिया हुआ था, तो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा। और आधा वीडियो तो है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, एसएसओ आईडी बनाने का प्रोसेस है, आधा जो है सफाई कर्मचारी के कैसे फॉर्म भरना है उसमें है आधा, मतलब वीडियो का पूरा आधा जो है हम ओटीआर के बारे में डिस्कस किए हैं। तो वीडियो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब देखिए ओटीआर पे आप क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे जो है आपकी जानकारी यहाँ पे शो होता है, रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए आपको जो है यहाँ पे अगर कुछ अपडेट भी करना है तो यहाँ पे आप आके अपडेट भी कर लेंगे, जैसे क्वालिफिकेशन को अपडेट करना हो, ठीक है। और यहाँ पे पेमेंट फी भी मैंडेटरी है करना। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे, ओटीआर करेंगे तो पेमेंट फी जमा करना बहुत ज्यादा मैंडेटरी है। अगर नहीं जमा करेंगे फिर आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अगर आप जो है इससे पहले फॉर्म भरे थे और पेमेंट आपने जमा कर दिया है तो एक बार पेमेंट करना है और जितनी वैकेंसी राजस्थान में आएगी वो सबका आप जो है एक ही पेमेंट से फॉर्म को भरेंगे। तो हमने जो है ग्रुप डी का जब फॉर्म भरा था तो पेमेंट किया था, तो इसलिए यहाँ पे जो है मेरा पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं दिखा रहा। व्यू रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ देखिए मेरा जो है ओरिजिनल पेमेंट दिखा रहा है, पच्चीस जून को आपने किया हुआ है। तो हम इसी पेमेंट पे जो है राजस्थान आरएएस का जो है फॉर्म को भर सकते हैं। क्वालिफिकेशन वगैरह ऐड करना है तो क्वालिफिकेशन को भी यहाँ पे ऐड करके सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं, मतलब अपडेट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको जो है ओटीआर जो है इस तरह से कंप्लीट कर लेना है। ओटीआर बहुत मैंडेटरी है। इसके बाद से आप जो है होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे अब आपको देखिए ये जो वैकेंसी चल रही है आरपीएससी का, आप इस पे क्या करेंगे, अप्लाई नाउ बटन पे क्लिक करेंगे। जिस इसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आ जाएगा Rajasthan state and subordinate service, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पूछ रहा है कि क्या आप ओटीआर डाटा में रिव्यू करना चाहते हैं या कुछ भी अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, प्रोसीड करेंगे। यहाँ पे आपकी जानकारी जो है ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो आपने दिया था वो यहाँ पे आ जाएगा। माता जी का नाम लिखेंगे यहाँ पे और यहाँ पे कैटेगरी अपना बताएंगे कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एस सी एस टी या एमबीसी जो भी है। और उसके बाद से यहाँ पे जो है विशेष दिव्यांग श्रेणी, अगर आप दिव्यांग हैं तो अपना दिव्यांग श्रेणी यहाँ से जो है चुनाव कर लेंगे, नहीं है तो नॉट अप्लीकेबल का ऑप्शन है, इसको टिक कर देंगे। उप विशेष दिव्यांग श्रेणी का भी ऑप्शन है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ आपको वैवाहिक स्थिति बताना है कि आप मैरिड है कि अनमैरिड है, और यहाँ पे जीवित बालक की संख्या यहाँ पे जो है बताना है। अगर आप मैरिड होते तो उसके अकॉर्डिंग आपको बताना होगा, नहीं है तो जीरो कर देंगे। व्हाट्सएप मोबाइल नंबर आपको देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी ऑलरेडी शो हो रहा है, आधार आईडी यहाँ पे देना है, पासपोर्ट नंबर है तो पासपोर्ट नंबर यहाँ पे दे सकते हैं। तो यहाँ पे कोई एक आईडी प्रूफ आप दे सकते हैं, बहामास आईडी भी है तो बहामास आईडी भी दे सकते हैं। इसके वजह से पूछ रहा है अप्लाइंग फॉर, आप जो है किस एरिया के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो देखिए अगर आप जो है यहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र से जो शेड्यूल्ड एरिया है अगर उससे अप्लाई करना चाहते हैं तो यस करेंगे, लेकिन एक चीज ध्यान देना है, आप शेड्यूल्ड एरिया से हैं तो ही आप शेड्यूल्ड एरिया से आवेदन दे सकते हैं। अगर आप शेड्यूल्ड एरिया से नहीं आते हैं तो फिर आप यहाँ पे नो कर करके रखेंगे, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे यस करेंगे तो फिर वहां पे जब आगे बढ़ेंगे ना तो वहां पे लिमिटेड डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आएगा जो शेड्यूल्ड एरिया में आते हैं, अभी मैं आगे दिखा दूंगा। तो अगर आप शेड्यूल्ड एरिया से आते हैं, शेड्यूल्ड एरिया से ही आवेदन देना चाहते हैं तो यहाँ पे क्या कर देंगे, यस कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे। नहीं शेड्यूल्ड एरिया से आते हैं तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। इसके बाद आपको अपना एड्रेस यहाँ पे अच्छे से लिखना है, तीन लाइन दिया है, तीनों लाइन को अच्छे से भरेंगे। यहाँ राज्य चुनाव करेंगे, जो भी आपका राज्य है, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चुनाव करेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, गाँव का नाम लिखेंगे, पिन कोड लिखेंगे और यहाँ पे नजदीकी पुलिस थाना यहाँ लिखेंगे, फोन नंबर इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देनी है। अब सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपको जो है डोमिसाइल डिटेल्स देना है, अधिवास विवरण देना है। यहाँ पे आपका नेशनलिटी इंडियन रहेगा, यहाँ पे आपको होम गृह राजस्थान, होम डिस्ट्रिक्ट आपको बताना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है ब्लॉक बताना है, किस ब्लॉक से आते हैं, तहसील यहाँ पे आएगा, तहसील बताएंगे, गाँव का नाम यहाँ पे आपको आएगा, गाँव का नाम बताएंगे। इसके बाद यहाँ पे पूर्व स्थापित, पूर्व से स्थापित है मतलब settled in India from other country, तो आप इस तरह कैंडिडेट्स हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो आप यहाँ पे नो करेंगे। अगर यस करते तो पूछता कि किस कंट्री से आप स्थापित हैं। इसके वजह से पूछ रहा है कि क्या भूतपूर्व सैनिक है, अगर हैं तो हाँ करेंगे और अपना बताएंगे किस प्रकार के, नहीं तो नो करेंगे। इसके वजह से पूछ रहा है कि क्या आप उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, यस करेंगे और अपने स्पोर्ट्स के बारे में बताएंगे, नेशनल की इंटरनेशनल, नहीं है तो नो करेंगे। ये पूछ रहा है कि मौजूदा सरकारी विभाग में उपक्रम कर्मचारी हैं, अगर हैं तो यस करिए, नहीं है तो इसे नो करिए। इसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आप एनसीसी कैडेट प्रशिक्षण है, अगर आप एनसीसी धारक हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो आप यहाँ पे नो करेंगे। इसकी वजह से पूछ रहा है कि क्या भूतपूर्व कैदी हैं, यस नो में आपको बतानी है। इसके वजह से पूछ रहा है क्या आप मौजूदा राज्य सरकार के कर्मचारी हैं राजस्थान के, तो यस नो में आपको यहाँ पे बतानी है। उसकी वजह से क्या, क्या आप विभागीय कर्मचारी हैं, यस नो में आपको बतानी है। इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है एडिशनल अतिरिक्त जानकारी पूछा जा रहा है, इसमें से किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं तो इसको आप यहाँ पे चुनाव करेंगे, नहीं आते हैं फ्रेंड्स तो आप इसे ऐसे ही एजिट छोड़ देंगे, इसको ठीक नहीं करना, ठीक है ना। और यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देनी है। नेक्स्ट करते हैं आपको जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की जानकारी भरनी है। यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले टिक कर देना है। यहाँ पे आपको देखिए एक दो तीन, ये तीनों डाटा जो है ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो आपने ओटीआर किया था वो वहां से उठा लिया है। अगर आप चाहें पीजी का जानकारी भरना तो पीजी की जानकारी यहाँ पे भर भी सकते हैं, और यहाँ पे अदर कोई क्वालिफिकेशन भरना चाहते हैं भर भी सकते हैं। अगर मान लीजिए ओटीआर में आप दो ही तक भरे थे और आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं। इसके वजह से आपके पास अनुभव है तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अनुभव के बारे में एक्सपीरियंस के बारे में बताएंगे, नहीं है तो आप इसे नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देनी है। नेक्स्ट करते हैं Disclaimer आपको खुलेगा, इसको आपको वेरीफाई कर देना है और यहाँ पे सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। आपके जो है ईमेल मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद से अब आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है, यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। तो फोटोग्राफ 50 केबी से लेकर 100 केबी के बीच हाल ही का जो है होना चाहिए फोटोग्राफ, और सिग्नेचर जो है बोला गया है कि 10 से 50 केबी के बीच होना चाहिए। यहाँ पे आपको बॉडी में मार्क्स जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, जला का निशान, जो भी मार्क है आप उस मार्क को बता देंगे। अब फोटोग्राफ कैसे अपलोड करनी है समझ लीजिए। तो यहाँ पे आपको चूज फाइल का बटन मिलेगा, आप चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। जो भी आपका फोटोग्राफ है फ्रेंड्स उसको आप क्या करेंगे, यहाँ पे चुनाव करेंगे। फोटोग्राफ का चुनाव करते हैं आपका फोटोग्राफ ऑटोमेटिक यहाँ पे शो हो जाता है। उसी तरह से सिग्नेचर को भी क्या करेंगे, चुनाव कर लेंगे। फाइल साइज सही रखिएगा, ऑटोमेटिक यहाँ शो हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स एप्लीकेशन का प्रीव्यू आएगा। आप जो है जानकारी को अच्छे से वेरीफाई करने की जो भी अपने जानकारी यहाँ पे फिलअप किया है वो सब चीज सही है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज लिखा हुआ है कि यह केवल पूर्वावलोकन पृष्ठ है, मतलब प्रीव्यू पेज है। आपका एप्लीकेशन नंबर अभी जनरेट नहीं हुआ, यह केवल तभी जनरेट होगा जब आपके द्वारा शुल्क भुगतान कर आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट कर दिया जाएगा। मतलब जो है ये प्रीव्यू है केवल, अभी आपको नीचे आना है, यहाँ पे जो है फॉर्म को सबमिट करना है। यहाँ देखिए डिक्लेरेशन करना है और यहाँ पे फाइनल सबमिट करेंगे। अगेन जो है आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। अब अगेन मेरे मोबाइल ईमेल पे ओटीपी जाएगा, दोनों में से कोई भी ओटीपी को यहाँ लिख के और वेरीफाई करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करते ही फ्रेंड्स आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। और यहाँ देखिए प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे। और यहाँ पे देखेंगे एक बार आपको जरूर चेक करना है, एप्लीकेशन सबमिटेड दिखा रहा है, यानी आपने जो है आवेदन सबमिट कर दिया है और एप्लीकेशन नंबर भी जनरेट हो चुका है। कब आपने जो है सबमिट किया हुआ है ये भी यहाँ पे दिखा रहा है, प्रिंटेड का भी ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा है। तो आप यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल के अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको जो है राजस्थान आरएएस का फॉर्म को अप्लाई करना है। होम पे आके आप जो है जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो आप जो है डिटेल नोटिफिकेशन को एक बार जरूर पढ़ लेंगे। यहाँ पे माई रिक्रूटमेंट पे आके जो देख सकते हैं कि आपने कौन कौन सा जो फॉर्म को भरा हुआ है। तो यहाँ पे भी देखिए व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल रहा है, जो अभी आपने हाल ही में फॉर्म को भरा हुआ है। Admit Card आएगा तो Admit Card यहीं से मिलेगा। क्वेश्चन ऑब्जेक्शन ये सब जो है जानकारी आपको इन द फ्यूचर में मिलते रहेगी। यहाँ पे देखिए गेट Admit Card का ऑप्शन है, तो एसएसओ आईडी जो आपने क्रिएट किया उसे सुरक्षित रखेंगे तो आप फ्यूचर में जब चाहे तब इसे एक्सेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछेगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, हमें दी जाए तो देखते रहिए helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।